लोग सब चुनों के छटी चरण में डुमर्य अगन संसधी सीट का मैदान मार्टने के लिए सभी राज़्टितिक दल अपनी गतिवी दीद देज कर चुके हैं और हर प्रकार्चे चुनों नतीजे को अपनी पक्ष में करने का प्रयास कर दें इसी कड़ी में भारती चुन्ता पार्टी तोरा जिले के बांसी मांग मीला मैदान में लोग सबा यूवा सम्मेलन का आइज़न किया गया जिसमें बतार्मों की अतिती पहुची भाजपा यूवा मोर्चा के राश्चु महमंत्री वैभा सिंग नी सम्मेलन में पहुचे लोगों में जूश्वन्य का सफल प्रयास किया इस दोरान युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि आज मोधी के निद्रत में देश लगातार ने कीर्थी मान इस्तापित कर रहा है और वैश्विक पटल पर हमारा मान बढ़ रहा है आज ये मोधी का दम है जो देश को विकास सील से विक्सित के तरफ ले जा रहा है लेकिन जिसे साफ से पेपर लीग हो रहा है और युवा वियरोजगार दर बढ़ता गा रहा है क्या युवा आपके साथ जुड़ने नहीं आया हूं युवा और लेडी इस तेश का और पूरी दुनिया का आज नरेन मोधी जी के साथ जुड़ चुका है और बड़ी आशा से उनकी तरफ देख रहा है जरूर आप जो पेपर लीग की बात कर रहे है उस पे सक्त कारवाई हो रही है आपको भी जानकारी है और यह सारा रोग जो है ना पेपर लीग और यह आरक्षड जिसमें लोगों की अपना धंदा चलाते थे नौकरियों का इनका सिंडिकेट थ होगा किसी टाइप का कोई सिंडिकेट नहीं चलेगा यह जो सिक्षा का वैपारी करन किया था खले जा दोने और नौकरियों को जो बेचने का कारोबार शुरू किया था वो योगी जी पूरी तरह समाप कर देंगे आप सब अस्वस्त हो जाईए साल भर के अंदर आप कोई निसे खालों में युवाउं के लिए रोजगार के अशुदेश में नहीं आज हिंदूस्तान में जितने स्टाइफ चलना है कितने स्टाइफ foot किन देश में आज हम चाइना से आगे निकल गए हैं स्टार्ट अप्स के मामने में आज यूनिकॉंस एक हजार से ज्यादा यूनिकॉंस हैं दुस्तान के अंदर तो यह सब परिवर्तन दस आल के अंदर आ गया है एक पुरानी बहुत चर्मर वयुस्था थी जिसको हमने खतम कर दिया है आ आज इस देश का यूगा को सोचने की आ जादी है और अपने हिसाब से जीवन तैंक करने की आ जादी है आप देखिए ना कितने सारे प्लेटफॉर्ण एक प्लेटब॥र्ण झाल